शक्तिपात के बारे में आज मैं थोड़ी चर्चा करना चाहता हूँ। बहुत लोगों का मुझ पर फ़ोन आते हैं, व्हाट्सएप पर भी मैसेज भेजते हैं, बापू मेरे को फलाने गुरु महाराज ने शक्तिपात किया है, फलाने गुरु महाराज ने फ़ोन द्वारा शक्तिपात किया है, फलाना गुरु महाराज ने मेरे मस्तक के ऊपर गुलाब का फूल रखकर मेरा तीन चक्रों जागृत कर दिया है। और फिर भी ऐसा बोलते हैं और फिर भी वो अलग अलग रोज़ हर दिन अलग अलग गुरुओं में भटकते रहते हैं। उनका मन तो भटकाव में ही रहता है। सही में मैं बात करूं, सत्य बात बहुत कड़वी होती है। शक्तिपात करने वाला महापुरुष कोई होता ही नहीं है। ऐसे इसी तरीके से कोई शक्तिपात कर ही नहीं पाएगा। ये निज पथ का मार्ग ऐसा है कि खुद को ही चलना पड़ता है। खुद की आत्मा को जागृत करने के लिए, खुद की दसे इंद्रियों की शक्तियों को ऊर्ध्वगमन करने के लिए खुद को ही चलना पड़ता है। तब अंदर की शक्तियों सब जागृत होती है। सुषुप्त अवस्था में आत्मा तब जागृत होता है। लेकिन सब बातें ऐसी करते हैं, मानो ऐसी अंधश्रद्धा में फंसे हैं कि कुछ कहा ही नहीं जाता है। शक्तिपात किया हुआ मानव कभी क्या कोई भटकाव रहता है उनका? अरे आप इतना तो सोचो कि आद्य शक्ति माता का तीन पुत्रों ब्रह्मा जी, विष्णु जी, महेश जी, तीनों ने ध्यान प्राणायाम के द्वारा तपस्या किया। तो आद्य शक्ति माता तो ये सृष्टि की सर्जनहारा है, सृष्टि आद्य शक्ति माता ने सर्जन किया है। तो वो उनके तीनों पुत्रों को क्यों प्राणायाम, ध्यान प्राणायाम करवाएंगे? वो उन, उनके तीनों पुत्रों को क्यों शारीरिक कष्ट करवाएंगे? वो उनके ऊपर हाथ रख कर शक्तिपात नहीं कर सकती थी। ये भी हमारे में अंदर मनन मंथन नहीं है। देखो तो मानव कितनी अंधश्रद्धा में राच रहे हैं और बोल रहे हैं मेरे को शक्तिपात किया, मेरे को शक्तिपात किया, और फिर भी मेरे को बोल रहे हैं कि आपके पास मेरे को आना है ध्यान प्राणायाम सीखने के लिए। वो क्या बोल रहे हैं वही उनको मालूम नहीं। एक तरफ बोल रहे हैं मेरे को फलाना गुरु महाराज ने शक्तिपात किया, दूसरी तरफ बोल रहे हैं कि मेरे को आपको पास आना है ध्यान प्राणायाम सीखने के लिए। क्या समझा जाए ये बात को? अरे खुद आद्य शक्ति माता उनके तीनों पुत्रों को शक्तिपात करके शक्ति अर्पण नहीं कर सकी। उनको पास ब्रह्मा विष्णु महेश जी को भी मौखिक ज्ञान देकर उनके पास तपस्या करवाया, ध्यान प्राणायाम करवाया, उनकी आत्मा की जागृति करवाई, उनकी सभी शक्तियों के ध्यान प्राणायाम के मार्फत जागृति करवाई। वो चाहती तो डायरेक्ट नहीं दे सकती थी आद्य शक्ति माता। उनका तीनों पुत्र था, उनको तीनों पुत्रों को नहीं डायरेक्ट दे सकती थी शक्तिपात द्वारा, लेकिन नहीं दे पाई। एक नियम नहीं है, पंच तत्व का शरीर है, शरीर का विज्ञान ऐसा है कि निज पंथ के ऊपर खुद को ही चलना पड़ता है, इसके बगैर कुछ होने वाला नहीं है।
तुक में मेरा कहने का मतलब इतना है कि ऐसे शक्तिपात ने ऐसे कोई चीज़ों में फंसो मत। किसी की ताकत की बार है शक्तिपात करने की बात। अगर किसी ने शक्तिपात किया है तो इसके अंदर आत्मशक्ति तो होनी चाहिए, वो कुछ भी करने की शक्तिमान होना चाहिए। क्यों नहीं है कोई? जिसके ऊपर जिसने शक्तिपात किया है तो वो तो उनसे सवाया होना चाहिए ना, उनका भटकाव क्यों है? तो भी मानव समझने के लिए तैयार नहीं है और अंधश्रद्धा में फंसते जा रहे हैं और शक्तिपात करन कराने के लिए दस दस हज़ार, पचास पचास हज़ार रुपया लेते हैं। अरे सिद्धियों का कभी कहीं सौदा होता है? कहीं देखा है आपने सिद्धियों का सौदा होते हुए? क्यों मानव इतनी अंधश्रद्धा में फंस रहे हैं? ये मानव को ये सब मनन मंथन का विषय है। मानव को सही बात में मनन मंथन करना चाहिए। किसी से कुछ होता नहीं है, हमको खुद को ही चलना पड़ता है, तभी हम हमारा आत्मा का कल्याण कर सकेंगे। बातों से कुछ होने वाला नहीं है। इसके लिए अमल करना पड़ता है, शरीर के अंदर अमल करना पड़ता है, ये शरीर का विज्ञान जानना पड़ता है, तब सब कुछ होगा। इसके पहले कुछ होने वाला नहीं है। अंधश्रद्धा में मत तो मेरी तो यही है, सभी को सलाह है कि कोई भी अंधश्रद्धा की बात में मत फंसो।